जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबके आपके अपने YouTube channel self study with Kundan Kumar में। आज बात करेंगे हिंदी 100 मार्क्स और आप सबके लिए हिंदी 100 मार्क्स से top 10 M V V I subjective question लाए हैं, जिसमें आपको शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन है। और ये दोनों शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न है, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और एक बात बता देते हैं मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपको 90% लाना है या 95% लाना है तो बिना सब्जेक्टिव के आप कभी भी नहीं ला सकते हैं। ये लिख के रख लीजिए कि अगर आप सब्जेक्टिव नहीं पढ़ेंगे तो आप 90 या 95% जिंदगी में कभी नहीं ला सकते हैं, जब तक आप सब्जेक्टिव नहीं पढ़ेंगे तब तक। तो सब्जेक्टिव पे आधा अच्छा खासा कमांड कर लीजिए तो आपको अच्छा खासा नंबर आ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम आगे चलते हैं। और अभी तक आपने टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किए हैं तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम पे होता है टेस्ट, पीडीएफ, स्पेशल Information वगैरह, ये सब आपको टेलीग्राम पे ही दिया जाता है, जिसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, या तो टेलीग्राम पे जाके सर्च कीजिएगा तो आप वहां पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। और आज का जो सेट है क्या है, सेट 3 है। और अभी तक हमने सेट 1 2 करा दिए हैं, जिसका लिंक आपको आई बटन में या तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। अगर आप सेट बाय सेट देखते चाहते हैं तो हमारा उम्मीद है और हमारा विश्वास ये है कि इससे बाहर कहीं पूछ नहीं सकता है। हम इतना 100% लिख के देते हैं कि अगर आप 1 से लेकर 10 तक मेरा सेट अगर पढ़ लेते हैं तो आपको बाहर से कहीं पूछ ही नहीं सकता है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से 1 नंबर से स्टार्ट करते हैं। और आपको क्या करना है, अपने शब्दों में भी हो सके तो कोशिश कीजिएगा लिखने का। ये तो मेरा शब्द है, अगर आप चाहे तो अपने शब्दों में भी लिख के अच्छा खासा अपना कॉपी में नोट कर सकते हैं, या तो मेरे शब्दों में ही जो लिखा है वो अपने कॉपी में नोट करते हुए चलेगा। इससे जो आपका होगा लिखने का जो हैबिट होगा वो अच्छा खासा हो जाएगा। प्लस में आप जितना बार लिखेंगे उतना ही आपको याद होता चला जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से 1 नंबर से स्टार्ट करते हैं। और 1 नंबर में क्या लिखा है कि तुलसीदास का परिचय अपने शब्दों में दे। ये तुलसीदास जो देख रहे हैं उसका जो परिचय है क्या करना है, अपने शब्दों में देना है। तो उत्तर में आपको इस प्रकार देना है। ये प्रश्न आपको कभी-कभी 5 नंबर का पूछता है और कभी-कभी 2 नंबर का पूछता है, ठीक है। तो उत्तर में आपको इस प्रकार लिखना है कि तुलसीदास भक्ति काल के एक महान संत थे। ये जो तुलसीदास क्या है, भक्ति काल के एक महान संत थे। फटाफट आप कमेंट करते हुए चलेगा, ये जो तुलसीदास किस काल के थे, भक्ति काल के थे, ठीक है। इनके जन्म के बारे में थोड़ी मत भिन्नता है, मतलब जन्म के बारे में जैसे किस दिन जन्म हुआ था या किस दिन नहीं हुआ था, ये सब में थोड़ा थोड़ा मत भिन्नता है, मतलब कि किसी का अलग अलग डेट आता है, किसी का अलग अलग डेट आता है, ठीक है। पर सर्वमान्य मत के अनुसार इनका जन्म 1532 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के राजापुर गांव में हुआ था। कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के राजापुर गांव में हुआ था, ठीक है। किनका? तो तुलसीदास का। इनके पिता का नाम आत्मा राम दुबे था। अब ऑब्जेक्टिव में बनता है कि तुलसीदास के पिता का नाम क्या था?
आत्माराम दुबे था। एवं माता का नाम क्या था? हुलसी देवी थी। बहुत बार पूछा गया मेरे प्यारे बच्चों, बहुत बार। ये कहिएगा सब्जेक्टिव में या ऑब्जेक्टिव में, इससे हम आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट है। कैसे देखिए, आपसे पूछा जा सकता है कि तुलसीदास किस काल के कवि थे? भक्ति काल के। एक ऑब्जेक्टिव बन गया। आपसे पूछा जाएगा कि तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश के राजापुर गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम क्या था? आत्माराम दुबे था। तीन ऑब्जेक्टिव बन गया। इनके माता का नाम क्या था? हुलसी देवी थी। चार ऑब्जेक्टिव बना। तो चार ऑब्जेक्टिव ही बन रहा है ना, इसके साथ आपको और मजा आ रहा होगा, ठीक है। इनके जन्म के बाद माता पिता ने इनका त्याग कर दिया। देखिए कोई बच्चा ऐसा होता है ना कि जिनका जन्म हो गया और नहीं होता कि फेंक देता है, उसी प्रकार क्या था, तुलसीदास को भी त्याग कर दिया। अतः इनका लालन पालन या लालन पालन पोषण धारण जो करते हैं बाबा नरहरिदास ने किया था। किसने किया था? याद रखिएगा, इनका जो लालन पालन जो किए थे कौन किए थे? बाबा नरहरिदास ने किया था। इनकी पत्नी रत्नावली थी। कौन थी? तुलसीदास की पत्नी का नाम क्या था? रत्नावली थी। कहा जाता है कि पत्नी के प्रेम में इतना सशक्त थे कि पत्नी की एक बार उनकी आलोचना की और वे तब से अपना जीवन श्री राम को, आ, को समर्पित कर दिया और 1680 ईस्वी में काशी में उनकी मृत्यु हो गई। यहाँ पर कुछ पॉइंट हम देखेंगे, उसके बाद हम उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम इसे क्या करते हैं, साफ कर देते हैं, क्योंकि साफ कर देना उसके बाद आपको बताएंगे तो और अच्छा से आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए हम क्या क्या इसमें पॉइंट बनता है। सबसे पहले पूछा जाएगा कि तुलसीदास किस काल के थे? भक्ति काल के। ऑब्जेक्टिव एक बन गया, ठीक है। इनका जन्म कब हुआ था? पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। इनके पिता का नाम क्या था? आत्माराम दुबे थे। माता का नाम क्या था? हुलसी देवी थे, ठीक है। ये प्रश्न इसके जो लालन पालन जो है कौन के थे? नरहरिदास के थे। कौन के थे? नरहरिदास के थे। और इनकी मृत्यु कब हुई थी? ये हुई थी सोलह सौ ईस्वी में। कहाँ पर हुई थी? काशी में थी। ये ज्यादा खासकर आपको इंपॉर्टेंट रखना है और इस इंपॉर्टेंट लाइन के कारण आप क्या कर सकते हैं, सब्जेक्टिव को बीट कर सकते हैं, बहुत अच्छा बूस्ट बना सकते हैं अपना तैयारी में, ठीक है। तो इस प्रकार का सब्जेक्टिव आपको समझ में आ गया होगा, मुझे हंड्रेड परसेंट उम्मीद है, और आपको समझ में भी आ ही गया होगा, ठीक है। समझ में आया कि नहीं, आप एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए दो नंबर जो प्रश्न है ना मेरे प्यारे बच्चों, एम वी वी लगा लीजिए। क्या लगा लीजिए? एम वी वी आई लगा लीजिए, क्योंकि स्टार मार्क से कम नहीं है। कह रहा है कि पुत्र वियोग शीर्षक कविता का सारांश लिखे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मेरे प्यारे बच्चों, सारांश लिखना है। सारांश में क्या होता है, आपको पांच नंबर हमेशा देगा ही देगा। क्या करेगा? हमेशा पांच नंबर देगा ही देगा। तो उत्तर में क्या कह रहा है कि पुत्र वियोग शीर्षक कविता सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा रचित एक प्रमुख कविता है। देखिए क्या कर रहा है यहाँ पर, प्रश्न को समझिएगा। ये जो पुत्र वियोग है इसके रचयिता कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान जी है। कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान है, जो कि एक प्रकार क्या है? कविता है। क्या है? कविता है। इस कविता में कवि ने पुत्र के निर्धन पर मां के हृदय में उठने वाली शोक भावनाओं का वर्णन किया है। समझिएगा क्या करें, ये जो कविता है ना पुत्र वियोग, उसमें एक पुत्र की मृत्यु हो जाती है या निर्धन हो जाती है, तो माँ के हृदय में क्या क्या गुजरती है अपने पुत्र के भावनाओं के लेके, वो एक प्रकार के शोक का वर्णन किया है, ठीक है। नहीं होता है कि किसी का पुत्र मर जाता है तो कैसे करने लगती है, माँ के अंदर जो भावनाएं होती है वो बहुत ही नॉर्मल होता है, ठीक है। और वो उसके हृदय के बारे में लिखी है कौन? सुभद्रा कुमारी चौहान। तो उसके बारे में देखिए क्या करा है।
कि कवि कहती है कि संसार में जहां चारों ओर कुछ हो रही है, देखिए संसार में जो पूरे दुनिया में देखिए कुछ ना कुछ हो रही है, जहां एक माँ अपने पुत्र को गोद से कभी नहीं उतारती। बिल्कुल देखिए संसार में क्या होती है, जहां पर कुछ ना कुछ कार्य हो रही है वहां पर जो माँ सिर्फ जो है क्या करती है, माँ वो अपने बच्चों को कहीं नहीं उतारती है, अपने साथ रखती है। जब तक 9 साल 10 साल मतलब कि मानिए तो पाँच तीन, तीन चार साल का हो जाता है तभी उसे खेलने कूदने का मौका दिया जाता है, क्योंकि उसे ठ-, कहीं ठंड न लग जाए, ठंडी के मौसम में कहीं ठंड न लग जाए, उसकी, उसको थपकी दे दे कर सुलाया करती है, उसके लिए मधुर संगीत लोरिया गाती है, उसके चेहरे पर, अ, बलिंदा देखकर माँ को तनिक भी नींद नहीं आती है। जब बच्चा रोने लगता है और उसका जो मुंह देखने में अच्छा नहीं लगता है तो माँ को क्या होता है, नींद थोड़ा सा भी नहीं आता है। पुत्र के कल्याण के लिए माँ आपको भूल जाती है, माँ जो है वो पूरे संसार को भूल जाती है, किसके लिए, पुत्र के कल्याण के लिए। और वो ऐसा पुत्र क्या होता है, कभी-कभी अलग हो जाता है, जो कि बोलना मेरे शब्द के अच्छा नहीं होगा, ठीक है। कि वह पत्थरों को देवता संत फकीर सबके आगे क्या करे, वह पत्थरों को क्या मानती है, देवता मान लेती है। और संत फकीर सबके आगे क्या करे, संत फकीर सबके आगे माथे टेकती है, सबको नारियल दूध बतासा चढ़ाती, मतलब कि हो गया पत्थर भ-, मतलब कि भगवान को हो गया, अलग अलग संत हो गया, फकीर हो गया, उन सभी को नारियल दूध बतासा चढ़ाती है। पर माँ का धन उसका बेटा खो गया। और माँ का जो सबसे बड़ा धन है कह सकते हैं क्या है, उसका बेटा है, लेकिन वो क्या हो गया, खो गया। अब माँ का जीवन नीरस वह सुना सुना हो गया। जो माँ का जो बेटा था, खिलौना था, वो खो गया। उसके बाद उसकी माँ का क्या हो गया, जीवन नीरस हो गया, विलीन हो गया, खराब हो गया, वो कहा जा रहा है, ठीक है। माँ अपने मरे पुत्र के सामने लोरी गाती है तो कभी हिलाकर जगाती है। क्या जो बच्चा मर गया है, वह मर मृत्यु हो गया उसका, उसे क्या करता है, सामने लाकर लोरी गाती है कि बच्चा उठ जा उठ जा, ऐसे नहीं होता है। और कभी हिलाकर उठाता है, नहीं होता उठ जा उठ जा बच्चे उठ जा, उस प्रकार के। कभी बेटा उठ जाओ तुम्हारे दोस्त खेलने आए हैं, और कभी कहता है बेटा उठ जाओ तुम्हारे दोस्त खेलने आए हैं। एक बार माँ कहकर गले से लगा ले। इस तरह कवित्री कविता में माँ के करुण हृदय का चित्रण करते हैं और करुण हृदय जो कहते हैं दिल के अंदर के बारे में पूरा व्याख्या करते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये प्रश्न मेरे ख्याल से हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आया होगा और मुझे उम्मीद है, इसमें तो मुझे हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। समझ में आया है ना? प्लीज अगर आपको समझ में आ रहा है तो थोड़ा सा एक सपोर्ट कर सकते हैं लाइक करके, क्योंकि देखिए ये जो है सब्जेक्टिव है ना, बहुत ही कठिन होता है समझाना। लिख तो पाइएगा आप।
लेकिन सबसे बड़ा जो होता है कठिन सब्जेक्टिव होता है। सब्जेक्टिव में क्या होता है, जो बच्चा कहते हैं कि सर हम 90 प्लस स्कोर लाना चाहते हैं, भाई 90 प्लस ऐसे ही नहीं आ जाता। 90 प्लस के लिए सबसे बड़ा है सब्जेक्टिव। सब्जेक्टिव बहुत बड़ा कठिन तपस्या की तरह से है। जितना कठिन तपस्या करिएगा वो सब्जेक्टिव उसी प्रकार आपको याद होगा। इतना याद करने में आपको एक दिन, कभी-कभी बहुत दिन लग जाता है और कभी-कभी 5 मिनट में याद हो जाता है। क्यों? ये जो है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस जो है ना वो एवरीथिंग पर आप विजय प्राप्त, कहीं भी विजय प्राप्त कर सकते हैं, राइट। तो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करते रहिएगा, समझ में आ रहा हो तो एक इमोजी भेजते रहिएगा सर हमें समझ में आ रहा है, ठीक है। तीन नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि डायरी क्या है, क्या है डायरी क्या है। उत्तर में आपको लिखना है डायरी का अर्थ होता है कि किसी साहित्यकार या किसी व्यक्ति द्वारा लिखित उसके महत्वपूर्ण दैनिक अनुभवों को व्याख्या करना तथा उसकी बड़ी सच्चाई के साथ लिखना, उसे ही हम डायरी कहते हैं। देखिए डायरी का अर्थ होता है कि अपने जीवन के बारे में थोड़ा सा इसके बारे में लेते हैं, तो अगर आप फाइनल में जाइएगा तो अपने मन से भी लिख सकते हैं। लास्ट में आपको कुछ होमवर्क भी दिए हुए हैं, लास्ट में आप जरूर बने रहिएगा, होमवर्क आपको बना के भेजना है, ठीक है। क्या करा है डायरी के बारे में, ये जो डायरी है ना उसमें आप अपने सच्चाई, मतलब सच्चाई के साथ लिख सकते हैं, अनुभवों के साथ लिख सकते हैं और अपने जो दैनिक कार्य मतलब कि रोज बाय रोज जो कार्य करते हैं उसके बारे में लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमारा जो बचपन था वो अच्छा नहीं गया होगा और जो जवानी है वो भी थोड़ा सा अच्छा नहीं, लेकिन बुढ़ापा थोड़ा सा अच्छा गया होगा। तो इसमें क्या सीख मिली है कि हम बचपन में ऐसे थे, जवानी में ऐसे थे और बुढ़ापे में ऐसे थे। तो ये मेरा जो बचपन था वो अच्छा नहीं गया, जवानी भी क्या था वो अच्छा नहीं गया और बुढ़ापा भी क्या हुआ अच्छा गया। तो ये हम डायरी में लिखते हैं क्या कि हमारा जो बचपन में हम ये करते थे, दोस्तों के साथ गुल्ली मराते थे, मतलब कि कहीं जाते थे घूमने चले जाते थे, पढ़ाई लिखाई नहीं करते थे, ये सब हो गया। जवानी में क्या हो गया, खूब घूम मस्ती करते थे, एकदम लफुआगिरी करते थे। लेकिन जवानी में क्या हुआ, हमारे जो बाल बच्चे हुए वो हमें बहुत ही अच्छे से सहयोग हुए करे। तो ये किस में लिख सकते हैं, डायरी में लिख सकते हैं। किस में लिख सकते हैं, डायरी में लिख सकते हैं। तो ये किस में, जो बच्चे के, जो आदमी के अंदर सच्चाई हो, दैनिक जीवन के बारे में अनुभव हो, अच्छे से लिख सके, वही व्यक्ति क्या कर सकते हैं, डायरी लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए ये प्रश्न क्या करा है, प्रश्न बहुत ही लाजवाब है, अच्छे से समझेगा, बहुत बार पूछा भी गया है। चार नंबर देखिए क्या करा है कि विद्यालय में लेखक के साथ कैसी घटनाएं घटती है। ये जो विद्यालय जो देख रहे हैं उसमें लेखक, लेखक मतलब कि ओम प्रकाश वाल्मीकि के साथ कैसी न कैसी घटनाएं घटती है, उन घटनाओं के बारे में लिखना है। इस प्रश्न को एम वी वी आई मान के, स्टार मान के याद कर लीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। यहाँ पर उत्तर में क्या करा है कि प्रस्तुत पंक्ति ओम प्रकाश वाल्मीकि द्वारा रचित जूठन पाठ से लिया गया है। कहाँ से लिया गया मेरे प्यारे बच्चों? ओम प्रकाश वाल्मीकि द्वारा रचित जूठन पाठ से लिया गया है। क्या लिया गया है? जूठन पाठ से लिया गया है। जब लेखक विद्यालय में जाते हैं, जब लेखक कौन, ओम प्रकाश वाल्मीकि जो जब जाते हैं विद्यालय में, तो उसके साथ अप्रिय घटनाएं घटती है। अप्रिय मतलब कि जो प्रिय नहीं हो, प्रिय मतलब कि अच्छा होता है, अप्रिय मतलब नहीं अच्छा होता है। तो उसके साथ क्या होती है, अच्छी अच्छी घटनाएं, मतलब कि खराब घटनाएं होती है, ठीक है। विद्यालय के हेड मास्टर कलीराम, क्या नाम था विद्यालय का हेड मास्टर का नाम क्या था मेरे बच्चों? कलीराम था। लेखक को कमरे, बरामदे और मैदान को साफ करने के लिए कहता है। क्या कहता है? लेखक के जो हेड मास्टर है उसका नाम क्या है, कलीराम है। और वो क्या करते हैं, लेखक के साथ कहते हैं कि लेखक को कमरा, बरामदे, मैदान, आप जानते हैं स्कूल में सब चीज होता है, ठीक है, उसको साफ करने के लिए कहता है। यह कार्य दो तीन चार दिन लगातार चलता। अब मान लीजिए एक ही बच्चा स्कूल में, जैसे पचास बच्चा है, ठीक है, और सिर्फ पचास बच्चा में सिर्फ आप एक ही बच्चा को लगातार एक दो दो तीन दिन दिन चार दिन लगातार उस बच्चे को आप कार्य कराएंगे तो बच्चा को हाँ, अच्छा नहीं लगेगा। सही बात है। अगर आपके ही साथ अगर मान लीजिए आप स्कूल जा रहे हैं, ठीक है, और रोज भाई रोज कहेगा तुम ही लगाओ झाड़ू, कोई और नहीं लगाएगा, तो इससे बुरा लगता है, राइट। फिर जब लेखक कक्षा में बैठ जाते हैं तो हेड मास्टर लेखक को बाहर निकाल देते हैं। और मान लीजिए आप बरामदा वरामदा सब साफ वगैरह कर भी दिए हैं और उसके बाद आपको क्या किया जाए, जब स्कूल में आप जाइएगा पढ़ने तो उसके बाद आपको बाहर निकाल देगा, तब तो और ज्यादा बुरा लगेगा ना, लगेगा कि नहीं लगेगा। और फिर वही झाड़ू लगवाने का काम दे देता है। इस तरह लेखक के साथ अप्रिय घटनाएं घटती है विद्यालय में, जो कि आपको सुनने में अच्छा नहीं लग रहा होगा। तो ये भी प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा, मुझे पूरा उम्मीद है, ठीक है। समझ में आ रहा है ना, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा मेरे प्यारे बच्चों, बहुत अच्छी बात है। अब देखिए यहाँ पर जो पांच नंबर प्रश्न है ना, वो और ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जितना कहा जाए उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या करें कि बिसनी माना की माँ है, कौन है ये जो बिसनी है वो क्या है, माना की माँ है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही बोला है। पर उसमें किसी भी सिपाही की माँ को ढूंढा जा सकता है कैसे? देखिए बिसनी जो है वो सिपाही की माँ है, बिल्कुल माना की माँ है, सॉरी माना की माँ है। लेकिन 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 किसी भी सिपाही में, जैसे मान लीजिए कोई सिपाही हो गया जो बॉर्डर उर्डर पे काम वाम करते हैं और सिपाही नहीं जानते हैं वो, उसमें माँ ढूंढा जा सकता है। क्या है, किसी भी सिपाही में, जैसे दूसरे जो सिपाही है और उसका पुत्र नहीं है फिर भी उसे क्या कर सकता है, माँ ढूंढा जा सकता है। कैसे, इसके बारे में आपको उत्तर देना है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जरूर आप रट लीजिएगा, ठीक है। तो उत्तर में क्या करा है कि प्रस्तुत पंक्ति सिपाही की मां द्वारा रचित मोहन राकेश द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा लिखा गया मेरे बच्चों, मोहन राकेश के द्वारा लिखा गया है। इस एकांकी से यह स्पष्ट होता है कि बिसनी केवल माना की ही मां नहीं है। ये जो कह रहा है, देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न को समझिएगा, अच्छा से समझाते हैं हम आपको, अच्छा लगेगा तो और अच्छी बात है, अच्छा लगेगा तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नहीं अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब कीजिएगा, नहीं कीजिएगा। देखिए क्या कह रहा है कि इस एकांकी से यह स्पष्ट होता है कि ये जो सिपाही की माँ है जिसके लेखक है मोहन राकेश, ये एक प्रकार की क्या है, एकांकी है। और यह एकांकी से स्पष्ट होता है कि बिसनी केवल मानक की ही माँ नहीं है। ये जो बिसनी है वह मानक की ही माँ नहीं है, बल्कि वह हर सिपाही की माँ है। क्या किसकी है, हर सिपाही की। हर सिपाही के मतलब कि जो उसका बेटा नहीं है फिर भी उसके क्या है, माँ है।
उसे अपने पुत्र मानक की चिंता है, सही बात है, अपने पुत्र की चिंता भी है, लेकिन साथ ही साथ दूसरे के पुत्र का भी उतना ही ख्याल रखती है। कौन? ये हमारे क्या नाम है, बिसनी जी रखती है। बिसनी जो कि मानक की माँ है, जो कि मानक की ख्याल रखता है, चिंता रखता है, बहुत ज्यादा करते हैं। साथ ही साथ वो दूसरे के जो पुत्र है उसका भी अच्छा से ख्याल रखती है, ठीक है। जितना अपने पुत्र मानक का एक दिन बिसनी स्वप्न देखती है, मतलब कि क्या है, एक दिन क्या करती है, बिसनी स्वप्न देखती है जिसमें मानक और उसके फौजी दुश्मन दोनों रहते हैं। जैसे मानक हो गया और एक तरफ से फौजी जो दुश्मन है वो दोनों रहते हैं। बिसनी दोनों से आग्रह करती है कि कोई किसी को नहीं मारेगा। अब देखिए क्या होगा, मान लीजिए आप एक यहाँ पर आदमी है, ठीक है, और यहाँ पर ममता छुपा है, क्या है, माँ है, और इधर भी इधर भी है, तो ये दोनों को कहेगा तुम इधर नहीं मारो, नहीं इधर मारो, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। माँ की ममता को आथा सागर है, ये जो माँ के जो ममता है वो समुद्र जैसा है, जितना अंदर जाओगे उतना अंदर तुम जा सकते हो, इतना अथाह सागर है, उसके अंदर जा ही नहीं पाओगे, ठीक है, जिसका कोई अंत नहीं है, समुद्र का कोई अंत नहीं है मेरे प्यारे बच्चों। इसीलिए ऐसा प्रतीत होता है कि बिसनी के मातृत्व किसी भी सिपाही के में माँ में ढूंढा जा सकता है, जो कि हंड्रेड परसेंट ये सही है। अभी के रियल जमाना में भी ढूंढा जा सकता है, किसी के भी माँ में ढूंढा जा सकता है, ठीक है। जैसे आपकी मम्मी भी होगी, वो दूसरे के प्रति अच्छा ही स्वभाव रखती होगी, बुरा स्वभाव नहीं रखती हुई। बशर्ते हम देखते हैं नाइन्टी नाइन परसेंट जो माँ होती है वो दूसरे के भी बाल बच्चा का आ, सोचती है, अच्छा सोचती है, बट क्या कोई कोई ऐसा भी होता है जो बुरा ही सोचती है, हो सकता है कोई कोई, ठीक है। लेकिन ये प्रश्न हम आ, मेरे ख्याल से अच्छा से समझ में आ गया ना, समझ में आया है कि नहीं मेरे प्यारे बच्चों, एक बार कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए छह नंबर में क्या करा है कि करबक में कवि को क्या सोच है। करबक जो पाठ है जिसके रचयिता कौन है, मलिक मोहम्मद जायसी जी है। उसमें जो कवि जो देख रहे हैं मलिक मोहम्मद जायसी जी, उसका अनेक प्रकार की सोच है। और सोच देखिए किस प्रकार के उत्तर में कि करबक में कवि की सोच यह है कि कवि सॉरी करबक में कवि की सोच यह है कि व्यक्ति तो मर जाता है, व्यक्ति जो है जैसे हम ही मर जाएंगे, राइट। आज एग्जाम्पल में मान लीजिए हम मर गए, लेकिन हमारा क्या है, ये जो यूट्यूब चैनल है उस पर हम पढ़ाए हैं बच्चे सबके, ये हमारा क्या है, गुण है। क्या है, हम जो पढ़ाए मेरा क्या है, गुण है। ये गुण हमारा क्या रह जाएगा, पर उसका आदर्श सदा के लिए समाज पर अपना छाप बना लेता है। यही कवि की सोच है। जैसे मान लीजिए हम ही है और यहाँ पर हमारा जो मृत्यु हो गया तो हमारा क्या होगा, आप सब पे थोड़ा थोड़ा ना छाप हम छोड़ के जा रहे हैं कि हम बच्चे सबके पढ़ा के गए हैं, मेरा यूट्यूब फला ये ना ये हो गया। जैसे मान लीजिए यहाँ पर के बड़े बड़े जो आदमी, अटल बिहारी वाजपेयी हो गया, जवाहरलाल नेहरू हो गया, महात्मा गांधी हो गया, ये सब क्या है, बड़े बड़े व्यक्ति है, ठीक है। कबीर जी हो गया, गुरु नानक जी हो गया, ये सब जो है बड़े बड़े व्यक्ति है और ये सब मर गए हैं, लेकिन उनका जो छाप है वो पूरे समाज पे अभी भी है। क्या है, पूरे समाज पे अभी भी छोड़ के गए हुए हैं। तो वो होते हैं कवि की तरफ सोचे, किसके द्वारा, मलिक मोहम्मद जायसी भी यही सोचते हैं, राइट। समझिए ना, बिल्कुल समझ में आ गया होगा।
अब देखिए क्या करा, सात नंबर प्रश्न और ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए हम आपको वही प्रश्न करा रहे हैं जो खासकर ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी अगर आपको हंड्रेड परसेंट हम करें उम्मीद मेरे बच्चों, अगर नाइन्टी प्लस स्कोर करना है तो कम से कम पांचों सेट देख लीजिएगा ना, तो आप स्कोर अच्छा खासा कर लीजिएगा, मुझे उम्मीद है, क्योंकि उन्हीं समय से ज्यादा पूछेगा नहीं। हम वही प्रश्न लाते हैं जो बार बार पूछा गया है वही, ठीक है, जाके जरूर चेक कर सकते हैं। नागरिक क्यों व्यस्त है, क्या उनकी व्यस्तता जायज है? देखिए नागरिक जो व्यस्त है, बिजी है, लेकिन उनसे जो बिजी है मतलब कि कार्य में लगे हुए हैं, क्या उसका बिजी होना जरूरी है या नहीं है, ये गलत है या सही है, इसके बारे में उत्तर देना है, ठीक है। तो उत्तर देखिए क्या करा कि नागरिक विजय पर्व मनाने में व्यस्त है। कितना? विजय पर्व, विजय पर्व मतलब कि कहीं से आए और कोई सेना जो है लड़ाई लड़ाई करके आया और वहां पर जो विजय होके आता है उसमें क्या है, व्यस्त है। कौन व्यस्त है? नागरिक, जो कि हम सब होते हैं वो होते हैं, ठीक है। लेकिन कवि के अनुसार उसकी, उनकी व्यस्तता जायज नहीं है। ये जो कवि कहते हैं कि आप जो व्यस्त हैं वो आपकी जायज नहीं है, ये आप बेकार है, ठीक है। ये हार जीत का है, हार जीत के जिसके लेखक अशोक वाजपेयी जी है। और क्योंकि नागरिक यह नहीं जानते हैं कि विजय किसकी हुई, बिल्कुल नागरिक को पता नहीं है कि कौन विजय होके आ रहा है, और बिना कारण जाने कार्य को कोई महत्व नहीं देता है, ठीक है। इस प्रकार का थोड़ा सा छोटा सा था, इंपॉर्टेंट था, इसीलिए नागरिक को व्यस्त जायज नहीं है और नागरिक जो बिजी है उसको ये अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आठ नंबर प्रश्न। अब चलिए आठ नंबर प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पर आठ नंबर में क्या लिखा है कि चंपारण क्षेत्र में बाढ़ की प्रचंडता के क्या कारण थे। देखिए चंपारण जो क्षेत्र आप जानते हैं, जहां पर नील की खेती के बारे में आप सुने होंगे, वहां पर जो बाढ़ है, बाढ़ मतलब कि जो बहा पानी उनी जो आ जाता है उसको प्रचंड रूप धर लिया था, उसके क्या कारण थे उसके बारे में उत्तर देना है। तो उत्तर आपको इस प्रकार लिखना है कि चंपारण क्षेत्र में बाढ़ की प्रचंडता का मूल कारण जंगल का काटना। देखिए जंगल जो होता है ना वो दिशा को परिवर्तित कर देते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर जंगल, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, और ये सभी के सारा का सारा जंगल कट जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, यहाँ से जो पानी आएगा वो फटाफट इधर उधर जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जब पेड़ लगा रहेगा तो क्या होगा, दिशा को काटेगा। क्या करेगा, दिशा को काटेगा। तो जब पेड़ काट दिया गया था चंपारण के जितने भी क्षेत्र के जो लोग थे वो क्या किए, पेड़ काट दिए। पेड़ काटते हैं। वृक्ष अपने जड़ी से मिट्टी को पकड़ रखता है। बिल्कुल ये जो वृक्ष होते हैं वो क्या करते हैं, अपने जो मिट्टी है उसे पकड़ के रखते हैं। साथ ही साथ नदियों के जल की गति को कम कर देते हैं और ये जो जो नदी के जो पानी उन्हें बहाव रहता है उसके पानी को क्या करते हैं, कम कर देती है। पर वनों की कटाई के कारण नदी के जल का कोई नियंत्रण नहीं होता है। इसी कारण चंपारण क्षेत्र में बाढ़ की प्रचंडता का सबसे बड़ा ज्यादा कारण था, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट अगर हो सके तो नोट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है।
अब चलिए आपके सामने नौ नंबर प्रश्न में क्या करा है कि सड़क सड़कों क्यों साफ का, सॉरी, सड़कों को क्यों साफ किया जा रहा है। देखिए उत्तर में लिखना है कि सड़कों को साफ इसीलिए किया जा रहा है क्योंकि जब विजय जुलूस निकले तो सड़कों का धूल न उड़े, क्योंकि जुलूस से राजा की छवि खराब हो जाती है, इसीलिए सड़क साफ हो रही है। देखिए ये क्या है, ये सड़क है, क्या है ये सड़क है। यहाँ सड़क पे क्या है, गंदा लगा हुआ है, ठीक है, गंदा मान लीजिए लगा हुआ है। तो ये क्या कर रहे हैं नागरिक लोग, क्या कर रहे हैं, इसे साफ कर रहे हैं। क्यों क्यों साफ कर रहे हैं, क्योंकि जब जुलूस निकलेंगे, क्या करें, जुलूस निकलेंगे तो राजा की जो छवि है, मतलब कि फेस जो है वो खराब ना हो जाए, क्या ना हो, खराब ना हो जाए, इसीलिए सड़क साफ किया जा रहा है, राइट, समझ में आ गया। अब देखिए दस नंबर जो कि लास्ट प्रश्न है, उसके बाद थोड़ा सा आपको होमवर्क दिया जाएगा। देखिए ये आप सबके लिए होमवर्क बनाया है, पांच होमवर्क है, जरूर आप होमवर्क बना के मुझे उम्मीद है आप जरूर भेजेंगे, ठीक है। पहले दसवां प्रश्न देख लेते हैं, गंगा पर पुल बनाने में अंग्रेजों ने क्यों दिलचस्पी नहीं ली। ये जो गंगा पुल बनाने पर जो है अंग्रेजों ने दिलचस्पी क्यों नहीं ली, उसके बारे में उत्तर देखिए क्या करा उत्तर में कि अंग्रेज ने गंगा पर पुल बनाने में दिलचस्पी नहीं ली क्योंकि अंग्रेज के खिलाफ दक्षिण अफ्रीका में क्रांतिकारी विचार फैल गए थे। देखिए दक्षिण अफ्रीका में क्या था, ये जो अंग्रेज थे बहुत अत्याचार कर रहा था, तो उसके खिलाफ क्या था वहां पर आ, क्या कर सकते हैं, विरोध फैलना फैलना स्टार्ट हो गया। अंग्रेजों के साथ वहां बगावत अन्य जगह पर फैल जाते हैं, मतलब कि जो यहाँ पर जो दक्षिण अफ्रीका में थे बगावत, मतलब कि उसके खिलाफ अन्याय उन्याय दूर करने का चलने लगा स्टार्ट। तो वो अगर हो जाता, मतलब कि जो फैल जाता तो जो वहां पर भी आ जाता, तो अंग्रेजों का बहुत भारी नुकसान हो जाता। और इससे क्या होता, अंग्रेजों का बहुत भारी नुकसान होता। अंग्रेज नहीं चाहते थे कि यह क्रांतिकारी विचार अन्य किसी जगह पर फैले, इसीलिए अंग्रेजों ने गंगा पुल बनाने में कोई दिलचस्पी नहीं लिया। उस टाइम के बाद बोला जा रहा है, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जरूर आप इसे याद कर लीजिएगा। अब आपको सिर्फ बताना है कि सर सेट चार ला दीजिए और फास्ट में लाइए, थोड़ा जल्दी लाइए। और सेट चार जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आपको क्या करना है, कवित्री का खिलौना क्या है, एक नंबर ये हो गया, दो नंबर क्या है, हार जीत शीर्षक गद्य का गद्य काव्य में उत्सव कौन कौन और क्यों मना रहा है, आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन क्या है, तिरिच कहानी का सारांश लिखे, नारी की प्रधानता कब से प्रारंभ हुई। अब आपको देखते हैं कि आपके अंदर कितना नॉलेज है कि आप पांच प्रश्न का उत्तर दे पाते हैं या नहीं देता है, दे पाते हैं। स्क्रीनशॉट जरूर एक बार ले लेंगे, वन टू थ्री, स्क्रीनशॉट ले लिए, बहुत अच्छी बात है। अब बना के क्या करना है, आपको इस नंबर पे भेजना है। क्या करना है, बना के आपको इस नंबर पे भेजना है और सेट चार हम लाएंगे और एक से लेकर तीन तक सेट जरूर देख लीजिए, जिसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत।